दोस्तों, हम गार्डनर्स जो हैं काफ़ी सारे प्लांट्स उगाते हैं, लेकिन ज़रूरी नहीं होता है कि हर प्लांट के बारे में पूरी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन हो। और जब नए प्लांट्स लाएंगे, उनको रखेंगे, तभी जो है नई जानकारी भी मिलती है। ऐसे ही हमने जो था टाइम टू टाइम कुछ नए प्लांट्स अपने बगिया में ऐड करे थे, लेकिन जब उनमें कुछ ऑपरेशंस करने होते थे, मतलब कुछ उनसे सीज़न चेंज होने में उनसे रिलेटेड कुछ काम करने होते थे, तो कई बार मन डरता भी था। तो काम तो कर लेते थे, लेकिन आपके संग शेयर नहीं करते थे कि क्यों भाई हम अपने जब हमें पूरी जानकारी नहीं है तो गलत इन्फॉर्मेशन हम शेयर नहीं करना चाहते हैं। तो वही जो है मुझे कुछ के बड़े अच्छे रिजल्ट मिले, तो मैंने सोचा कि आपको बताएं, आपके संग शेयर करें, ताकि आप भी जो है जब टाइम आए तो उन कामों को करिए। मैं हूं विजया और आप देख रहे हो Vijaya's Creative Garden. तो जो मैंने डरते डरते काम किए, चलिए वो शेयर करते हैं। सबसे पहला काम जो था मैंने अपने इस dracaena के प्लांट के साथ करा, जो कि एक लंबी टहनी में ग्रो होता है और सिंगल स्टेम्प में। मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा था, तो मैंने जो था पिछले रेनी सीज़न में इसकी रिपोर्टिंग करी थी, तो रूट्स थोड़ी ऊपर से निकाल दी थी और साथ में ऊपर से प्लांट जो था ये प्रून कर दिया था। फ़ायदा ये रहा कि इसकी दो दो साइड से ब्रांचेस निकली, जिससे कि प्लांट थोड़ा घना लग रहा था। और जो प्रून कर दिया था हिस्सा, वो इस वाले गमले में मैंने उस हिस्से को लगा दिया था, ये है। तो अब ये भी इतना बड़ा लग रहा है, तो मैं सोच रही थी कि इसको फिर से प्रून करें, क्योंकि सिंगल स्टेम्प ग्रो होना अच्छा नहीं लगता है। तो ये काम मैंने दोस्तों ट्वेंटी फिफ्थ जनवरी के आसपास किया था। तो फिर से मैंने इसको प्रून कर दिया, इसकी जो थी जितनी भी एक्स्ट्रा नीचे की लीव्स थी वो हटा दी। जनवरी के लगभग ये प्लांट जो था ये डोरमेंसी में था। धूप वूप तो जानते ज़्यादा थी नहीं, लेकिन ठंडक बहुत थी। देखिए जड़ें भी बहुत सारी बाहर निकल आई हैं। तो मैंने सोचा कि इसको ज़रूरत नहीं छाया में रखने की, तो बस मैंने इसके बगल में ही जगह बनाई और सिंपली जो था ये प्लांट यहीं पर खोज दिया। हम सोचे कि जब तक रिस्क नहीं लेंगे तब तक जो है क्या हमें मालूम पड़ेगा ठीक है कि गलत है। और देखिए ये सभी के साथ होता है। ये तुलसी का प्लांट है, ये डोरमेंसी में है, इसलिए इसको छेड़ने को छेड़ने की हमने कोशिश नहीं करी। आज दोस्तों मार्च हो चुका है, तो ये देखिए जो मैंने ऊपर से pruning करी थी वहाँ से तीन तीन नई नई शूट्स निकल रही हैं, जिसको देख के हमें बहुत खुशी हुई। और ये जो मैंने कटिंग लगाई थी इसको भी अलग करके देखते हैं क्या है। और ये जो किनारे तुलसी का प्लांट लगा हुआ है, ये हमको किसी ने मांगा है कि उनकी सर्दियों में तुलसी ख़राब हो गई है, तो उन्होंने कहा हमको दे दो। तो मैंने सोचा कि इसको भी इसी बहाने निकाल लेते हैं, ताकि गमले में जो ज़रूरत से ज़्यादा जड़ें फैल रही हैं इसका ये थोड़ा सा कंट्रोल हो जाए। तो ये रूट बाउंडिंग भी हो गई है इस प्लांट की। तो मैंने जो था ये रिस्क लिया, तो रिस्क पहला तो यही लिया कि मैंने अपना अच्छा खासा प्लांट ऊपर से काट दिया। तो अब एक ही प्लांट से मैंने एक साल के अंदर तीन प्लांट बना लिए। चूँकि ये रूट बाउंड हो चुका था, इसकी जड़ें बहुत बुरी तरीके से फंस गई थी, तो थोड़ी सी मैंने मेहनत करी, उसके बाद जा कर के ये निकल आया।
और ये देखिए पूरा ऐसे रूट बॉल निकल आया है। इसमें एक साथ तीन तीन प्लांट्स ग्रो हो रहे हैं, तो इसलिए कुछ ज़्यादा ही इसकी रूट बाउंडिंग हो गई है। तो देखिए मैंने तो काम करा था सर्दी में, उस समय कड़ाके की ठंडक पड़ रही थी। अगर आप ये काम करना चाहते हो तो अब रेनी सीज़न में करिएगा, अब मत करिएगा, क्योंकि अब मार्च तो देखिए फिनिश ही ऑलमोस्ट होने वाला है और अब जो है अप्रैल से हम लोग के यहाँ गर्मी बढ़ जाती है। तो ये वाला प्लांट देखिए लगाया, ये भी ग्रो हो गया। और यहाँ पर इसकी जितनी स्टेम्प है ना, यहाँ सब जगह से जड़ें निकल आती हैं आसानी से। इसको आप पानी में भी ग्रो कर सकते हो। तो अब इसकी root pruning भी कर देते हैं। मेन जो था मुझे अपने dracaena के प्लांट को थोड़ा सा घना टाइप का बनाना था, क्योंकि ये अभी सिंगल स्टेम्प में ग्रो हो रहा था, मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं कर लग रहा था। तो इसकी मुझे कटिंग वगैरह नहीं चाहिए थी, बस मैं चाह रही थी कि इसकी दो तीन ब्रांचेस और बन जाए, जिस काम में मैं पूरी तरीके से सफल रही। तो इसका भी क्या अपडेट रहा है ये भी आपको इसी वीडियो में देखने को मिलेगा कि जो हमने देखिए एक सिंगल स्टेम से मैंने पहले दूसरा प्लांट बनाया, फिर दूसरे की भी pruning कर दी, तब उसमें तीन तीन वो शूट्स निकल रही हैं। तो इस तरीके से थोड़ा सा डर लगता है, लेकिन हम लोग फरवरी वगैरह में कोई काम करते हैं तो सफलता की जो वो कहते हैं ना चांसेस होते हैं वो ज़्यादा रहते हैं। वही एज़ यूजुअल मैंने अपने गार्डन वेस्ट इसमें भर दिया और ये पत्तियाँ वत्तियाँ गला के रखी थी वही मिट्टी में डाल दे रही हूँ, अलग से कोई भी स्पेशल मिट्टी नहीं बना रहे हैं। ये प्लांट दोस्तों थोड़ा सा रफ एंड टफ स्टाइल ही चलता है। तो इसमें ये सबसे पहले मैंने इसका रूट बॉल पूरा लगा दिया और थोड़ी सी root pruning कर देते हैं, क्योंकि ये सब हार्डी टाइप के होते हैं, इनको जल्दी नुकसान नहीं होता है। एक और प्लांट आपको दिखाएंगे जो कि मैंने पहली बार ग्रो करा था, वो बहुत महंगा प्लांट था, तो उसका भी मैंने रिस्क लिया, उसमें भी मुझे सफलता मिल गई। तो इसको जो था पहले मैंने सोचा अलग गमले में लगाएंगे, फिर ये हुआ कि गर्मियाँ आ रही हैं, अलग अलग गमले, दस गमले में पानी <laughs> डालना पड़ेगा, तो इसी में मैंने बगल में खोस दिया कि अभी कम देखभाल में ये प्लांट चलता रहे इसमें। चलिए अब आपको जो है अपडेट भी इसका दिखाते हैं। तुलसी जो है किसी को देना है तो वो अलग ग्रो करेंगे। तो ये आज जो है हम आपको कुछ दिन बाद का अपडेट दिखा रहे हैं। प्लांट हेल्दी है, वो शूट्स भी ग्रो हो रही हैं, छत में ही रखा हुआ है, ऐसी जगह रखा है जहाँ पर थोड़ी हल्की धूप लगती है। अब बात करते हैं दोस्तों अपनी इस फिडल लीफ प्लांट की, जो कि हमने पहली बार ग्रो किया था थोड़ा। तो ये प्लांट जो है एक सिंगल स्टेम से ग्रो हो रहा था, जो मुझे बिल्कुल अच्छी नहीं लग रही थी। बिल्कुल सर्दियों में दोस्तों मरा मरा सा प्लांट हो गया था। तो मैंने जो था एक दिन ताव में आकर ऊपर से pruning कर दी। एक महीने तक प्लांट की कोई ग्रोथ दिखाई नहीं दी। जब जो था दोस्तों ये बीस फरवरी हो गई थी, इसके बाद मुझे इसमें थोड़ी थोड़ी सी ग्रोथ दिखने लगी। पूरे एक महीने बाद हमें ये इतनी सी ग्रोथ दिखाई दी। विंटर वैसे भी इस प्लांट के लिए डोरमेंसी पीरियड रहता है। अब आगे देखते हैं इसमें क्या हुआ। वही कहते जब मैं इस प्लांट को ले रही थी और मैंने जो नर्सरी वाले हैं उनसे बोला था कि pruning कर दूं, तो उसने मना कर दिया था हमको। लेकिन ना मेरा मन नहीं मान रहा था कि इतना लंबा प्लांट एक ही टहनी पर रखना मुझे अच्छा नहीं लग रहा था। तो अब ये आपको हम लेटेस्ट वीडियो का ये दिखा रहे हैं होली के समय का। तो pruning का कितना बढ़िया result मिला।
साथ में ये वाला मेरा जो प्लांट था ये भी विंटर के समय पूरा ख़राब हो गया था, तो उसकी भी मैंने pruning कर दी थी और ये देखिए इसमें भी जगह जगह से ग्रोथ हो गई है। तो ये सब काम करने से पहले तो देखिए नए प्लांट में डर लगता है। वैसे सॉन्ग ऑफ इंडिया तो बहुत पुराना प्लांट है और ये मेरा fiddle leaf काफ़ी घना हो गया, जिसको देख के मुझे दोस्तों बहुत खुशी हो रही थी। मुझे लग रहा था कि मैंने एक नई चीज़ सीख ली है। हाँ, ये ज़रूर है कि इसमें फंगस का अटैक हो गया है, ये ब्राउन ब्राउन धब्बे दिख रहे हैं, लेकिन मैं इसमें कुछ नहीं करूँगी, ना पेस्टिसाइड डालूंगी, फंजीसाइड कुछ नहीं करूँगी, ऐसे ही छोड़ देंगे इस प्लांट को। जब ये प्लांट और थोड़ा सा ग्रो होगा तो जिसमें फंगस वगैरह लगी है वो पत्तियां अपने आप ही गिर जाएंगी। अभी ये पत्तियां कम रह जाएंगी। और जो ऊपर से कटिंग निकाली थी वो दोस्तों ये है, देखिए इसको भी मैंने उस समय बिल्कुल ऐसे ही साधारण मिट्टी में लगा दिया था और ये मेरी बालकनी में भी रखा रहा। थोड़ी बहुत धूप आती थी, सर्दियों के समय जब भीषण सर्दी चल रही थी उस समय मैंने ये काम किया था। एक डेढ़ महीना इसमें भी कोई ग्रोथ नहीं दिखाई दी, अभी कुछ दिन से ग्रोथ दिखा। fiddle leaf दोस्तों indoor plant है, जिसको कि हम अपने कमरे के अंदर ना रख करके बालकनी या फिर फ्रंट डोर के आगे रखते हैं, जहाँ थोड़ा उजाला रहता है। और वहाँ वो मेरे छत में जो ओलियंडर टिकोमा लगे थे वो वहाँ पर ग्रो हो रहे हैं। चलिए हम नेक्स्ट अपना काम दिखाते हैं जो कि मैंने डरते डरते करा था। वो दोस्तों ये है कटिंग्स है Adenium की। फरवरी में किसी ने जो था अपने Adenium की pruning वगैरह करी थी, तो उनसे जो था ये जो इतनी भी ऊपर की जो पतली पतली डालियाँ हैं ये मैं उठा करके ले आई थी। मैंने सोचा था कि देखते हैं ग्राफ्टिंग करके, तो ये ब्लेड ले आए हैं सारे हैं, सब में ही करूँगी मैं, ये आपके संग शेयर करने जा रही थी। ये मेरा ग्राफ्टिंग टेप है, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है, आप जो है सिंपल जो ट्रांसपेरेंट पॉलीथिन आता है उससे भी काम कर सकते हो। तो मैंने जो था वीडियो तो बहुत जोश में बनाना शुरू किया था, लेकिन दोस्तों इंटरेस्टिंग बात <laughs> ये भी हो सकती है कि वो जो वीडियो खोलना बंद करने वाला काम होता है ना, क्योंकि देखिए पूरा तो शूट नहीं हो पाता है, अकेले हम ही करते हैं कि ज़रा सा हमने शूट कर लिया फिर बंद करा, फिर थोड़ी सी प्रिपरेशन कर ली, तो उसमें जो था मैं एक बार कैमरा खोलना ही भूल गई थी। तो ये था कि वीडियो आधा अधूरा शेयर मतलब शूट हुआ, तो फिर मैंने आपके संग इसको शेयर नहीं करा था। लेकिन result मैं आपको दिखाना इसलिए चाहूँगी ताकि आप जो है समझो कि हम लोग जो है इसी तरीके से gardening सीखते हैं। कोई भी ऐसा नहीं है कि आप बहुत ज़्यादा इसकी पढ़ाई करोगे या कोई किसी से ट्रेनिंग लोगे तभी आप gardening सीख पाओगे। अगर अगर आप यूट्यूब के वीडियोस भी देखते हो हमारे या दूसरों के देखते हो, उससे भी खुद जब तक प्रैक्टिकल नहीं करोगे तब तक चीज़ों को नहीं सीख पाओगे। आज जो है मैं उस दिन का अपडेट के बाद का आपको दिखा रही हूँ ये। तो मैंने तो देखिए अनाड़ी तो थी ही, तो कितनी मोटी मोटी <laughs> मैंने ग्राफ्टिंग करी है, एक में मैंने दो दो तीन तीन भी खोस दिया है। और ये देखिए इतने एक्सपर्ट नहीं है, लेकिन सारी एक्सपर्टीज़ मैंने अपने ये जो ऑर्डिनरी वाले Adenium आते हैं उनमें दिखा दिया था।
और ये मैं आपको लेटेस्ट अपडेट दिखा रही हूँ। यहाँ मैंने कटिंग्स ग्रो करी थी, उनमें भी मैंने ग्राफ्टिंग कर दी थी, तो देखिए उनमें कलियाँ भी बनने लग गई हैं। तो जब इस तरीके का result मिलता है तो बहुत खुशी होती है और ऐसा लगता है कि आप लोग के संग शेयर करें। यहाँ पर जो था मैंने इस वाले Adenium की एक पट्टी की ग्राफ्टिंग तो पिछले साल करी थी, जिसमें कि फूल भी आ गया वाइट कलर का। हाँ, और ये दूसरी इसकी ब्रांचेस निकल रही थी उसमें अब की है मैंने करा, और नीचे वाली जो ग्राफ्टिंग करी थी वो ख़राब हो गई, इसमें भी देखिए निकल आई तीन ब्रांचेस। एक ये वाला Adenium था, ग्राफ्टिंग करते जाते हैं तो कई बार ख़राब भी हो जाता है, हंड्रेड परसेंट सफलता नहीं मिलती है, लेकिन इसीलिए खूब सारे प्लांट्स cuttings उगाते रहते हैं, किसी तरीके से सीख लेंगे। यहाँ पर भी जो Adenium लगा था इसमें देखिए फ्लॉप हो गए, यहाँ पर ये ख़राब भी हो गई है, ये देखिए ऐसे ना। तो अब ये रखे रहेंगे, नेक्स्ट टाइम फिर ट्राई कर लूँगी मैं इसमें। तो ये वाली देखिए सक्सेस हो गई ब्रांच। तो कई बार मैंने अगर एक प्लांट में दो दो ब्रांचेस हैं तो मैं दोनों में अलग अलग कलर की ग्राफ्टिंग कर दी थी, देखने के लिए कि क्या result आता है। ये सब cuttings मैंने ग्रो करी थी, ये देखिए इसमें फूल भी बन रहा आ रहा है। कटिंग ये था, ये दो साल पहले ग्रो हुई थी। तो दोस्तों इस तरीके से नए नए कामों को करते रहिए और अपने गार्डनिंग के स्किल्स को बढ़ाते रहिए। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।